नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं uttarakhand gk से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट 60 क्वेश्चन को। ये video Uttarakhand police constable fireman के एग्जाम स्पेसिफिक है। इसमें जो भी क्वेश्चन होंगे uttarakhand police से संबंधित होंगे। जो आपका 18 दिसंबर को एग्जाम होने वाला है उसमें किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे उससे रिलेवेंट क्वेश्चन इसमें डिस्कस करेंगे। आज के इस वीडियो में 60 क्वेश्चन होंगे, सभी महत्वपूर्ण होंगे, वीडियो को आपको अंत तक देखना है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तराखण्ड राज्य में किस वर्ष को पर्यटन वर्ष घोषित किया गया? तो उत्तराखण्ड राज्य को दो बार पर्यटन वर्ष घोषित किया गया है, एक बार 2001 में, दूसरी बार जो है 2015 में। ऑप्शन के अकॉर्डिंग राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2015। जो भी आपके ऑप्शन में होगा वो आप राइट आंसर करोगे। 2001 होगा तो 2001, 2015 होगा तो 2015, अगर दोनों होंगे तो दोनों आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आता है क्वेश्चन कि उत्तराखण्ड में पर्यटन नीति कब लागू होती है? तो देखिए 26 अप्रैल 2001 को उत्तराखण्ड में पर्यटन नीति आती है। इसके बाद क्वेश्चन आता है कि नई पर्यटन नीति कब आती है? तो 2018 में नई पर्यटन नीति आती है। इसके बाद एक क्वेश्चन आता है उत्तराखण्ड में पर्यटन से संबंधित कौन सी योजना है? तो उत्तराखण्ड में पर्यटन से संबंधित योजना है वीरचंद सिंह गढ़वाली, वीरचंद सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना, जिसकी शुरुआत होती है 1 जून 2002 को। ये आपको याद रखना है इस क्वेश्चन से। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, निम्न में से क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखण्ड का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अभ्यारण्य पूछा है, इसका सही जवाब हो जाएगा केदारनाथ पशु विहार या केदारनाथ वन्यजीव अभ्यारण्य। ये सबसे बड़ा है। इसका टोटल एरिया कितना है? तो नौ सौ सत्तावन वर्ग किलोमीटर इसका टोटल एरिया है और ये जो है उत्तराखण्ड का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है। अगर नेशनल पार्क आपसे पूछे तो है गंगोत्री नेशनल पार्क, जिसका टोटल एरिया है 2390 वर्ग किलोमीटर। ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, उत्तराखण्ड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो उत्तराखण्ड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है टिहरी जल विद्युत परियोजना। ठीक है, कौन सी नदी पर स्थित है? ये भिलंगना और भागीरथी के संगम पर स्थित है टिहरी में। और ये आपको याद रखना है कि जो टिहरी जल विद्युत परियोजना है इसकी टोटल क्षमता है 2400 मेगावाट, 2400 मेगावाट। और एक और क्वेश्चन इससे बनता है, इसकी हाइट कितनी है जो इसमें बांध बना है? तो हाइट है उसकी 260.5 मीटर। भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? टिहरी बांध। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, उत्तराखण्ड की महिलाओं का प्रसिद्ध परंपरागत आभूषण तिलहरी पहना जाता है। तो तिलहरी एक आभूषण है जिसको पहना जाता है ऑप्शन नंबर सी गले में। ठीक है, गले का आभूषण है तिलहरी। गले में पहने जाने वाले अन्य आभूषण की बात करें तो आपको रखना है गलोबंद गले में पहने जाने वाला आभूषण है, हासुली जो है गले में पहने जाने वाला आभूषण है और तिलहरी जो है ये भी गले में पहने जाने वाला आभूषण है।
नेक्स्ट है, सत्रहवीं वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? किस जनपद में जो है सबसे अधिक वन है? फॉरेस्ट कवर किस जनपद में सबसे अधिक है? तो इसका सही जवाब है पौड़ी गढ़वाल जनपद में, ठीक है। पौड़ी में सबसे अधिक वन है। सबसे कम कहाँ पर है? सबसे कम है उधम सिंह नगर में, यूएस नगर में जो है सबसे कम वन क्षेत्रफल है, सबसे कम फॉरेस्ट कवर है। इस रिपोर्ट को जो आई है 2021 में सत्रहवीं वन रिपोर्ट, इसको जारी करता है FSI, forest survey of India. इसका हेडक्वार्टर स्थित है देहरादून में, ठीक है। स्थापना होती है 1981 में और ये उन्नीस सौ सतासी से जो है हर साल अपनी रिपोर्ट जारी करता है द्विवार्षिक, यानी कि दो वर्ष में एक बार रिपोर्ट आती है। इस क्वेश्चन से आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट है, किस ताल को भाई बहन का ताल भी कहा जाता है? तो भाई बहन का ताल कहा जाता है टिहरी में स्थित महासर ताल को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। महासर ताल कहाँ स्थित है? टिहरी में स्थित है। यम ताल ये कहाँ स्थित है? ये भी टिहरी में स्थित है। ये ताल जो है हमेशा बर्फ से ढका रहता है, यम ताल, ठीक है। और देखिए कौन कौन सा ताल है, सहस्त्र ताल टिहरी में स्थित है, अप्सरा ताल टिहरी में स्थित है। तो ये आपको याद रखना है टिहरी में स्थित तालों के बारे में। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान स्थित है ऋषिकेश में, यानी कि एम्स की यहाँ पर बात कर रहे हैं, कहाँ पर स्थित है? ऋषिकेश में। 2012 में स्टेब्लिश होता है एम्स, ठीक है। और एक नया एम्स जो है प्रस्तावित है कुमाऊं मंडल में, तो वो कहाँ पर है? उधम सिंह नगर जनपद में, उधम सिंह नगर जनपद में, ये आपको याद रखना है। अभी प्रस्तावित है, बना नहीं है, ठीक है, सरकार ने जो है घोषणा कर रखी है अभी। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में स्थित कामेट शिखर की ऊंचाई है। तो कामेट शिखर जो कि चमोली जनपद में स्थित है, कहाँ पर स्थित है? चमोली में। सारे आपको जो पर्वत है वो याद कर लेने हैं। एक तो आपको याद रखना है कि कहाँ स्थित है, दूसरा उनकी हाइट आपको याद रखनी है। तो कामेट शिखर की ऊंचाई है 7756 मीटर। कितनी है? 7756 मीटर, ठीक है। और राज्य का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत है कामेट। राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? वो है नंदा देवी, जिसकी हाइट है 7817 मीटर। कितनी है? 7817 मीटर। राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत है, कहां पर स्थित है? चमोली में स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में आबकारी व्यवस्था किसने आरंभ की? तो उत्तराखंड में आबकारी व्यवस्था आरंभ की थी दूसरे Kumaon commissioner George William Traill ने। ये जो है दूसरा कुमाऊं कमिश्नर था जॉर्ज विलियम ट्रेल, इसी के द्वारा जो है उत्तराखंड में आबकारी व्यवस्था प्रारंभ की गई थी। उत्तराखंड में पटवारी के पद किसने सर्जित किए? ये भी किए थे विलियम ट्रेल ने। कब किए थे? 1819 में। आबकारी व्यवस्था कब लागू की थी? 1822 में, ठीक है। खच्चर सेना का गठन भी 1822 में विलियम ट्रेल ने किया था, ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, उत्तराखंड पुलिस द्वारा मिशन हौसला की शुरुआत की गई।
तो उत्तराखंड पुलिस ने मिशन हौसला की शुरुआत की थी मई 2021 में। कब की थी? मई 2021 में। ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है। उत्तराखंड पुलिस द्वारा मिशन हौसला ये शुरुआत की गई थी 2021 में। करंट अफेयर का भी क्वेश्चन है। और किसने शुरू किया था? उत्तराखंड पुलिस ने किया था। इसका जो उद्देश्य था वो था जो कोविड नाइन्टीन पेशेंट है उसके, उनके लिए जो है वेंटिलेटर और जो मेडिसिन है आदि की फैसिलिटी उपलब्ध कराना। तो ये इसका उद्देश्य था। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के वर्तमान शिक्षा मंत्री कौन है? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा option number A, Dhan Singh Rawat जो है उत्तराखंड के वर्तमान में शिक्षा मंत्री है, ये आपको याद रखना है। शिक्षा मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री, ठीक है, आपको ये भी याद रखना है, शिक्षा मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री दोनों जो है धन सिंह रावत हैं, ठीक है। एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? धन सिंह रावत। स्वास्थ्य मंत्री कौन है? धन सिंह रावत। सुबोध उनियाल क्या है? सुबोध उनियाल है वन मंत्री। वन मंत्री कौन है? सुबोध उनियाल। गणेश जोशी है कृषि मंत्री, ठीक है, और प्रेमचंद अग्रवाल है वित्त मंत्री। प्रेमचंद अग्रवाल कौन से मंत्री हैं? वित्त मंत्री, वित्त विभाग इनके पास है। तो उत्तराखंड में कौन क्या है वाली वीडियो हमने अपलोड की है, अगर आपने नहीं देखी तो उसको जरूर देखें। उत्तराखंड पुलिस के लिए जो है काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो नमामि गंगे का शुभारंभ देखिए उत्तराखंड में होता है ऋषिकुल मैदान हरिद्वार से। ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है। प्रीवियस पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। उत्तराखंड में इसकी शुरुआत होती है 7 जुलाई 2016 से। उत्तराखंड की बात कर रहे हैं, वरना एक केंद्र की योजना है, इसकी शुरुआत केंद्र सरकार द्वारा होती है जून 2014 में, ठीक है, जून 2014 में। लेकिन उत्तराखंड में इसकी शुरुआत होती है ऋषिकुल मैदान हरिद्वार से 7 जुलाई 2016 को, ये आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन और बनता है एग्जाम में कि गंगा को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया? तो देखिए आपको याद रखना है 4 नवंबर 2008 को गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड मंत्री परिषद में मुख्यमंत्री सहित अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? तो उत्तराखंड की कैबिनेट में मैक्सिमम 12 मंत्री हो सकते हैं मुख्यमंत्री सहित। कितने हो सकते हैं? 12। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। देखिए मंत्री परिषद में पूरे देश में मैक्सिमम कितने मंत्री हो सकते हैं, इसका जो फॉर्मूला है वो ये है कि टोटल जो संख्या है, जैसे उत्तराखंड में 70 टोटल संख्या है, इसका 15% ही जो है मंत्री बनाए जा सकते हैं कैबिनेट में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। एक दिल्ली के लिए जो है अलग फॉर्मूला है, बाकी के लिए यही फॉर्मूला है। नेक्स्ट है, एच डी देवगौड़ा ने उत्तराखंड राज्य की घोषणा लाल किले से कब की? तो एच डी देवगौड़ा ने जो है उत्तराखंड राज्य की घोषणा लाल किले से की थी 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को। कब की थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को। इसके बाद देखिए 9 नवंबर 2000 को जो है उत्तराखंड राज्य की स्थापना होती है।
नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखण्ड राज्य का दूसरा सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है? तो पहला तो आपने याद किया होगा, अब वहां पर दूसरा पूछ लिया, आप पढ़ जाओगे सोच में। तो आपको देखिए सारे जो नेशनल पार्क है, ज़्यादा नेशनल पार्क नहीं है, सभी को याद कर लेना है, उनकी डेट क्या है, कहाँ स्थित है और उनका एरिया कितना है, ठीक है। कई बार ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है, इनको सीक्वेंस में लगाइए, इनकी एरिया के हिसाब से सीक्वेंस में लगाइए इन नेशनल पार्क को, तो ये आपको अच्छे से याद होनी चाहिए। तो दूसरा है Rajaji national park, option number बीस का सही जवाब है, 1983 में इसकी स्थापना होती है। पहला कौन सा है? पहला है गंगोत्री नेशनल पार्क, ठीक है, पहला है गंगोत्री नेशनल पार्क, दूसरा है राजाजी नेशनल पार्क। नेक्स्ट है, महिला वेटलिफ्टर खिलाड़ी हंसा मनराल को राष्ट्रीय द्रोणाचार्य पुरस्कार कब दिया गया? तो हंसा मनराल को राष्ट्रीय द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है 2001 में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, 2001 में इनको दिया जाता है द्रोणाचार्य पुरस्कार। और किस खेल से संबंधित थी ये? ये थी भारतोलन से संबंधित, ठीक है। अगर उत्तराखण्ड के द्रोणाचार्य पुरस्कार की बात करें, यहाँ पर तो ये हो रही है राष्ट्रीय की बात, उत्तराखण्ड की बात करें तो 2013 में पहली बार दिया जाता है हरि सिंह थापा को, जो कि बॉक्सिंग के प्लेयर हैं, हरि सिंह थापा को, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, उत्तराखण्ड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किस ग्रंथ में किया गया है? तो उत्तराखण्ड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किया गया है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, ऐतरेय ब्राह्मण में। ऐतरेय ब्राह्मण में उत्तराखण्ड के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? उत्तर कुरु का, ठीक है। और स्कंद पुराण में मानस खंड और केदार खंड के रूप में वर्णन मिलता है उत्तराखण्ड का, और ऋग्वेद में मिलता है मनुष्यों की पूर्ण भूमि और देवभूमि के रूप में, ठीक है। उत्तराखण्ड का सबसे पुराना जो है प्राचीन उल्लेख या पहला उल्लेख कहाँ मिलता है हमें? ऋग्वेद में मिलता है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, उत्तराखण्ड में शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कौन सी थी? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिस्ट्री का क्वेश्चन है, एंशिएंट हिस्ट्री आपने पढ़ी होगी तो इसका आंसर आपको जरूर आएगा। तो इसका सही जवाब है कुणिंद राजवंश। कुणिंद राजवंश जो है उत्तराखण्ड में शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति है। लेकिन अगर क्वेश्चन ये आए उत्तराखण्ड में निवास करने वाली प्रथम प्रजाति कौन सी है, या पूरा प्रजाति कौन सी है, तो वो है कोल। पूरा प्रजाति कौन सी है तो वह है कोल, और राजनीतिक शक्ति कौन सी है तो वह है कुणिंद। अगर पूछिए आपसे उत्तराखण्ड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश कौन सा है तो वह है कार्तिकेयपुर राजवंश या कत्यूरी राजवंश, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, कुटिला लिपि का संबंध किस वंश से है? तो कुटिला लिपि का संबंध है कार्तिकेयपुर या कत्यूरी राजवंश से, ठीक है। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। इसका संबंध है कार्तिकेयपुर या कत्यूरी राजवंश से। कत्यूरी राजवंश की जो लिपि थी वो क्या थी? कुटिला, और भाषा कौन सी थी? वो थी संस्कृत, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, उत्तराखण्ड राज्य में बेलमती चौहान और हंसा धनई है पर, ठीक है, हंसा धनई जानी जाती है। तो बेलमती चौहान और हंसा धनई जानी जाती है ऑप्शन नंबर सी, उत्तराखण्ड राज्य आंदोलन के शहीद के रूप में। ये कहाँ शहीद हुई थी? मसूरी कांड हुआ था 2 सितंबर 1994 को, 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को मसूरी कांड में शहीद हुई थी हंसा धनई और बेलमती चौहान, ये जो है इसलिए जानी जाती है। तो राज्य आंदोलनकारी थी हंसा धनई और बेलमती चौहान।
नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में महिला साक्षरता दर है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में महिला साक्षरता दर है 70%। ठीक है, आपको याद रखना है 70%। ये जो है डेटा आप अच्छे से याद कर लीजिए, महिला कितना है, पुरुष का कितना है और टोटल उत्तराखंड की कितना है, तो ये सभी आपको अच्छे से याद होनी चाहिए। बढ़ते हैं आगे, अब थोड़ा क्वेश्चन को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, ठीक है, ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हैं क्योंकि ये जो है वीडियो लंबी हो जाएगी। इसके बाद देखिए नैनी सैनी हवाई पट्टी परियोजना किस जनपद में स्थित है? तो नैनी सैनी हवाई अड्डा स्थित है पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है सेम मुखेन मंदिर है। तो सेम मुखेन मंदिर है नाग देवता का, नागराजा का, ठीक है, और कहाँ स्थित है? टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है। अगला प्रश्न है अलकनंदा की कौन सी सहायक नदी कर्णप्रयाग में मिलती है? तो पंच प्रयागों में से एक प्रयाग है कर्णप्रयाग, जो कि चमोली में स्थित है और यहाँ पर अलकनंदा नदी से आकर मिलती है पिंडर नदी, ठीक है, कौन सी नदी मिलती है? पिंडर नदी का संगम होता है अलकनंदा में कर्णप्रयाग में। पिंडर की एक सहायक नदी भी है, कौन सी है पिंडर की सहायक नदी? वो है आटागाड़, ठीक है, आटागाड़ किसकी सहायक नदी है? पिंडर की एक बार एग्जाम में आ चुका है, पिंडर की सहायक नदी है आटागाड़, जो कि दूधातोली पर्वत श्रृंखला से निकलती है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है केदारनाथ में आपदा आई थी, तो केदारनाथ आपदा कब आई थी? ऑप्शन नंबर सी जून 2013 में। कब आई थी? जून 2013 में केदारनाथ में आपदा आई थी। नेक्स्ट है पिरान कलियर स्थित है, तो ये स्थित है रुड़की के नजदीक। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की स्थापना निम्न में से किसने की थी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी बोसी सेन ने। कब की थी? 1924 में। ये कहाँ स्थित है? ये अल्मोड़ा में स्थित है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है उत्तराखंड के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है? तो उत्तराखंड के क्षेत्रफल का लगभग 86% भाग जो है पर्वतीय है और बाकी जो बचता है 13 पॉइंट कुछ है वो जो है मैदानी भाग है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है मैती आंदोलन की प्रेरणा है, तो मैती आंदोलन की प्रेरणा है कल्याण सिंह रावत। कहाँ से इन्होंने शुरू किया था? चमोली ग्वालदम से शुरू किया था मैती आंदोलन 1995-96 में, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है गोरखाओं ने गढ़वाल पर आक्रमण कब किया? तो गोरखाओं ने देखिए गढ़वाल पर आक्रमण किया था 1791 में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। कुमाऊं पर कब किया था? 1790 में, 1790 में। अगला प्रश्न है राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी, तो राजाजी नेशनल पार्क देखिए राज्य का दूसरा सबसे बड़ा नेशनल पार्क है, इसकी स्थापना होती है 1983 में और जो है ये तीन जिलों में फैला हुआ है, देहरादून, हरिद्वार और पौड़ी, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है स्कंद पुराण में नंदकानन किस बुग्याल का नाम है? तो नंदकानन स्कंद पुराण में है फूलों की घाटी का नाम। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। फूलों की घाटी के पास से एक नदी गुजरती है जिसका नाम है पुष्पावती नदी, ये भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है, दूनागिरी ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तो दूनागिरी ग्लेशियर स्थित है चमोली जनपद में। दूनागिरी मंदिर स्थित है अल्मोड़ा में, लेकिन दूनागिरी ग्लेशियर या दूनागिरी पर्वत कहाँ पर स्थित है? यह है चमोली में। हाल ही का करंट अफेयर भी है, आईएनएस दूनागिरी को जो है इंडियन नेवी ने इंडक्ट किया है, उसका नाम भी जो है उत्तराखंड में स्थित दूनागिरी पर्वत के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट है, काशीनाथ ने काशी नगर की स्थापना कब की? यानी यहाँ पर है काशीपुर की स्थापना, ठीक है, काशीपुर। तो काशीपुर की स्थापना की थी काशीनाथ अधिकारी ने, कब की थी? 1639 यानी कि सोलह सौ उनचालीस में। काशीपुर की स्थापना किसने की थी? काशीनाथ अधिकारी ने, कब की थी? सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में अटल आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत कब होती है? तो उत्तराखंड में अटल आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत होती है 2009 में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में राज्य शैक्षिक पुरस्कार योजना कब प्रारंभ होती है? तो शिक्षण से संबंधित पुरस्कार योजना जो है उत्तराखंड में प्रारंभ होती है 2009 में, और इस पुरस्कार का नाम है शैलेश मटियानी पुरस्कार, जो कि 2021 में कितने लोगों को दिया गया है? टोटल 18 लोगों को दिया गया है 2021 में। ये भी आपको याद रखना है, दिया 2022 में गया लेकिन है 2021 का 18 लोगों को, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, 2009 में इसकी शुरुआत होती है। शिक्षा से संबंधित ये पुरस्कार है। किसको दिया जाता है पुरस्कार? शिक्षकों को ये पुरस्कार दिया जाता है। अगला प्रश्न है, पहला चंद शासक जो दिल्ली दरबार में गया। तो पहला चंद शासक था जो दिल्ली दरबार में गया वो था ज्ञानचंद, ठीक है। गरुड़ ज्ञानचंद पहला चंद शासक था जो दिल्ली दरबार में गया था, और दिल्ली दरबार में फिरोज शाह तुगलक ने इसको जो है गरुड़ की उपाधि दी थी। इसका जो चिन्ह था वो भी क्या था? गरुड़ था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है गरुड़ ज्ञानचंद से। अगला प्रश्न है, कुमाऊं में अंग्रेजों के विरोध में क्रांतिवीर नामक गुप्त संगठन किसने बनाया? तो अंग्रेजों के विरोध में जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है तो उस टाइम पर जो है एक क्रांतिवीर नाम का गुप्त संगठन बनाया था कालू सिंह मेहरा ने, ठीक है। कालू सिंह मेहरा को ही उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कहा जाता है। चंपावत जनपद से संबंधित है। इन्होंने एक गुप्त संगठन बनाया था जिसका नाम है क्रांतिवीर, और इसके लिए जो है इन्हें किसने प्रेरित किया था? तो वाजिद अली ने इनको प्रेरित किया था, ठीक है। वाजिद अली, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, देश का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र कहाँ खोला गया? तो देश का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र खोला गया है उत्तरकाशी के भैरव घाटी में, लंका नामक स्थान पर। अगला प्रश्न है, वर्ष 2022 में उत्तराखंड के किस खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? 2022 में अर्जुन पुरस्कार दिया गया है बैडमिंटन के प्लेयर लक्ष्य सेन को। ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है। वहीं 2021 का पूछे तो 2021 में दिया गया था वंदना कटारिया को, जो कि हॉकी की प्लेयर हैं। इसका सही जवाब है लक्ष्य सेन, इनको 2022 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है आसन वेटलैंड उत्तराखंड का पहला और देश का, यहाँ पर है देश का डैश रामसर आर्द्रभूमि स्थल घोषित किया गया है। तो उत्तराखंड का तो ये पहला है रामसर स्थल जिसका नाम है आसन वेटलैंड, लेकिन देश का कौन सा है? तो देश का है अड़तीसवां। ये आपको याद रखना है, 2020 में इसको रामसर स्थल घोषित किया गया था।
नेक्स्ट है गंगोत्री नेशनल पार्क में प्रवेश के लिए किस नाम का एक सिंगल विंडो सिस्टम 2018 में लॉन्च किया गया? तो गंगोत्री नेशनल पार्क में प्रवेश के लिए पथिक नाम का एक सिंगल विंडो सिस्टम 2018 में लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है वर्ष 2014 में उत्तराखंड की प्रसिद्ध नंदा राजा यात्रा कब शुरू हुई थी? 2014 में देखिए लास्ट टाइम हुई थी नंदा राजा यात्रा, कब हुई थी? 2014 में, ठीक है। 12 वर्ष में एक बार होती है, अब हो गई अगली 2026 में। और ये जो है 2014 में शुरू हुई थी 18 अगस्त से, ठीक है। 18 अगस्त से जो है नंदा राजा यात्रा 2014 में शुरू हुई थी। इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? कांसवा से होती है चमोली के, और जाती कहाँ तक है यात्रा? ये जाती है होमकुंड तक, ठीक है। होमकुंड इसका अंतिम पड़ाव है। इसके बीच की जो दूरी है यह है 280 किलोमीटर, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है इचारी और किसाऊ बांध किस नदी पर स्थित है? तो इचारी और किसाऊ बांध स्थित है टोंस नदी पर। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए इचारी किसाऊ बांध स्थित है टोंस नदी पर। अगला प्रश्न है लखवाड़ ब्यासी ढालीपुर डगरानी बांध परियोजना किस नदी पर है? तो लखवाड़ ब्यासी ढालीपुर डगरानी ये सारी परियोजनाएं हैं यमुना नदी पर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। ब्यासी परियोजना हाल ही में चर्चा में था, तो इसको आप जरूर याद रखें, ये जो है यमुना नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है उत्तराखंड विधानसभा में कुल कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो विधानसभा में देखिए तो टोटल पंद्रह सीटें आरक्षित हैं, जिसमें तेरह तो हैं एससी के लिए और दो हैं एसटी के लिए, जो कि चकराता और नानकमत्ता की सीटें हैं, ठीक है। विधानसभा में लोकसभा की बात करें तो कितनी सीटें हैं लोकसभा में? लोकसभा में ए सीट है, ठीक है। कौन सी वाली? अल्मोड़ा वाली। टोटल कितनी सीटें हैं लोकसभा में? पांच है। विधानसभा में कितनी है? सत्तर सीटें हैं टोटल। नेक्स्ट है चमोली जिले की स्थापना कब हुई? तो तीन जिलों की स्थापना होती है 1960 में। कितने जिलों की? तीन। एक है पिथौरागढ़, दूसरा है उत्तरकाशी, तीसरा है चमोली। तो आपको याद रखना है चमोली की स्थापना कब होती है? 24 फरवरी 1960 को, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है पूर्वी रामगंगा का उद्गम होता है। तो क्वेश्चन को ठीक से पढ़ना है, यहाँ पर यहाँ पर लिखा है पूर्वी रामगंगा, तो इसका उद्गम होता है नामिक ग्लेशियर से, ठीक है, पिथौरागढ़ से। लेकिन जब आपसे पश्चिमी पूछेगा तो उसका उद्गम होता है दूधातोली पर्वत श्रृंखला से। पश्चिमी का होता है दूधातोली से, दूधातोली से पांच नदियां निकलती हैं, ठीक है। पश्चिमी रामगंगा, पूर्वी नयार, पश्चिमी नयार, आटागाड़ और विनु, ठीक है। ये जो पांच नदियां हैं दूधातोली से निकलती हैं, और जो पूर्वी रामगंगा है ये निकलती है कहाँ से? नामिक ग्लेशियर से। नेक्स्ट है उत्तराखंड में होम रूल लीग की स्थापना हुई। ये क्वेश्चन एग्जाम में पहले आया है, लेकिन इसका जो आंसर है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका आंसर है 1914। बहुत सारी बुक्स में उत्तराखंड की आपको मिलेगा 1914 में उत्तराखंड में अल्मोड़ा में जो है होम रूल लीग की स्थापना हुई, लेकिन पूरे भारत में 1916 में होती है होम रूल लीग की स्थापना। तो ये जो है एक सेंस नहीं बनता वैसे, लेकिन उत्तराखंड की बुक्स में आपको मिलेगा और एग्जाम में भी आया है क्वेश्चन। अगर आपके पेपर में होम रूल लीग अल्मोड़ा में कब हुई पूछेगा तो आप 1914 करेंगे, लेकिन अगर आपसे पूछे कि देहरादून में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई तो 1918 कब हुई थी? 1918, ये आंसर करेंगे आप। बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है, उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस धार्मिक ग्रंथ में मिलता है? तो ये अभी हमने आपको बताया, ऋग्वेद में उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख मिलता है। इसमें उत्तराखंड के लिए शब्द यूज किया गया है देवभूमि और मनुष्य की पूर्ण भूमि। नेक्स्ट है, झिलमिल ताल उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो झिलमिल ताल है चंपावत जिले में। झिलमिल ताल, श्यामला ताल जो है दोनों ताले हैं चंपावत जिले में, बहुत बार पूछी जाती है एग्जाम में। मायावती आश्रम पूछा जाता है, मायावती आश्रम भी चंपावत में स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू हुई। बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, उत्तराखंड में राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू होती है 1874 से। कब? 1874 से उत्तराखंड में राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू होती है हेनरी रैमजे के टाइम पर से। लेकिन उत्तराखंड में राजस्व पुलिस का जो जनक कहा जाता है वो कहा जाता है विलियम ट्रेल को, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, मेघदूत का कुमाऊनी पद्यों में अनुवाद किसने किया था? तो मेघदूत का कुमाऊनी अनुवाद किया था लीलाधर जोशी ने। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, देहरादून फुटबॉल अकादमी की स्थापना हुई। इसका सही जवाब है 2011 में देहरादून फुटबॉल अकादमी की स्थापना हुई। और उत्तराखंड का राज्य खेल कौन सा है? फुटबॉल। इसको कब घोषित किया गया था? 2011 में फुटबॉल को उत्तराखंड का राज्य खेल घोषित किया गया था। ठीक है, फुटबॉल अकादमी कहां पर स्थित है? देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला है। तो सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला है देहरादून। ठीक है, सबसे कम कौन सा है? सबसे कम है बागेश्वर, ये भी आपको याद रखना है। अगला है, काठगोदाम किस नदी के तट पर बसा है? तो काठगोदाम बसा है गौला नदी के तट पर। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। उद्गम कहां से होता है? पहाड़ पानी नामक स्थान से इसका उद्गम होता है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ। तो उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन लागू होता है 27 मार्च 2016 से। ठीक है, हरीश रावत जी के टाइम पर होता है राष्ट्रपति शासन लागू 27 मार्च 2016 से 11 मई 2016 तक। कब तक? 11 मई 2016 तक। ये भी आपको याद रखना है। अगला है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित कौन सा नहीं आपको बताना है। खटीमा कांड 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे बिल्कुल सही सुमेलित है। 1 सितंबर को मनाया जाता है कुमाऊनी भाषा दिवस। रामपुर तिराहा कांड 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे बिल्कुल सही है। इसका तीसरा है मसूरी कांड। मसूरी कांड 3 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे ये बिल्कुल गलत है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। मसूरी कांड हुआ था 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को। कब हुआ था? 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को। नेक्स्ट है, मानसरोवर यात्रा उत्तराखंड के किस स्थान से चीन में प्रवेश करती है? तो उत्तराखंड का लिपुलेख दर्रा है पिथौरागढ़ में, यहाँ से जो है मानसरोवर यात्रा प्रवेश करती है चीन में, ठीक है, यानी कि तिब्बत में प्रवेश करती है। और मानसरोवर यात्रा से संबंधित क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आते हैं, जैसे मानसरोवर यात्रा का संचालन कौन करता है? तो कुमाऊं मंडल विकास निगम और आईटीबीपी द्वारा जो है इसका संचालन किया जाता है। मानसरोवर यात्रा जून से सितंबर के मध्य चलती है, ठीक है। और मानसरोवर यात्रा से संबंधित एक और क्वेश्चन है, इसका अंतिम पड़ाव क्या है? तो नवी ढांग जो है इसका अंतिम पड़ाव है, अगर स्थान पूछे तो आपसे, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से 27 अप्रैल 2017 को उत्तराखंड के किस शहर को महानगर घोषित किया गया? तो देखिए, उत्तराखंड में महानगरों की बात करें यानी कि नगर निगम की बात करें, टोटल 9 नगर निगम है। पहले थे 8 नगर निगम, फिर 31 दिसंबर 2021 को श्रीनगर को भी सरकार ने नगर निगम घोषित कर दिया गया। हालांकि बाद में कोर्ट में चले गया था मामला, ठीक है, क्योंकि यहाँ की जो जनसंख्या थी वो मात्र सैंतीस हजार थी और जो नगर निगम बनाने के लिए मिनिमम जनसंख्या होनी चाहिए नब्बे हज़ार होनी चाहिए, तो मामला कोर्ट में चले गया था, लेकिन सरकार ने जीओ इसका जारी कर दिया था, ठीक है, इकतीस दिसंबर 2021 को। राज्य का पहला नगर निगम कौन सा था? तो राज्य का पहला नगर निगम था देहरादून नगर निगम। इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ अठानवे में, लेकिन बाद में क्या होता है, उत्तराखंड राज्य का निर्माण हो जाता है, ये जो है नगर निगम से हट जाता है, ठीक है। फिर दोबारा से इसकी स्थापना होती है 2003 में राज्य के बनने के बाद, यानी कि उत्तराखंड का पहला जो नगर निगम बनता है 2003 में, वो फिर देहरादून बनता है फिर से, ये आपको याद रखना है। तो 2017 में दो नगर निगम बने थे, कौन-कौन से? ऋषिकेश और कोटद्वार। इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे uttarakhand gk से संबंधित 60 क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया, जो कि उत्तराखंड पुलिस के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये है इस वीडियो को end. Thanks for watching and God bless you all.